बम्बिक्स मोरी की जो silk है बेसिकली इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं वो प्रोटीन्स हैं। इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स हैं, एक इसके अंदर फाइब्रॉन है जो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर है और दूसरे नंबर पर इसके अंदर एक और प्रोटीन आती है जिसको सेरेसिन कहते हैं। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो जो इसका अंदर वाला हिस्सा होता है वो फाइबर जो होता है ये बेसिकली एक प्रोटीन से मिलकर बनता है जिसको फाइब्रॉन कहते हैं। ये एक फाइब्रस प्रोटीन है, जबकि इस फाइबर के ऊपर एक गमी प्रोटीन होती है जो इसके ऊपर कोटिंग बनाती है। ये जो प्रोटीन है इसको सेरेसिन कहते हैं। जो सेरेसिन है वो वाटर सॉल्युबल प्रोटीन है। अगर हम इस स्लाइड में देखें तो जो फाइब्रॉन है इसकी जो परसेंटेज है silk के अंदर वो 70 से 75% तक हो सकती है, जबकि जो सेरेसिन है सेरेसिन 25 से 30%, जबकि वैक्सी सब्सटेंसेस 2 से 3% तक इसके अंदर हो सकते हैं, नेचुरल कलर्स 1 से 1.5% तक हो सकते हैं और इसी तरीके से जो मिनरल मैटर है वो 0.5 से 1% तक हो सकता है। अब अगर हम इसके प्रोटीन्स की बात करें तो दो इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स हैं इसके अंदर, एक silk सेरेसिन और दूसरी जो प्रोटीन है वो फाइब्रॉन है। जो silk सेरेसिन है ये एक वाटर सॉल्युबल प्रोटीन है। आमतौर पर जब टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर silk को फाइबर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कपड़ा बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो जो सेरेसिन है उसको डिस्कार्ड कर दिया जाता था, क्योंकि ये प्रोटीन वाटर सॉल्युबल थी। जब गर्म पानी के अंदर फाइबर्स को रखा जाता था तो ये पानी के अंदर डिसॉल्व हो जाती थी और बाद में इसको ज़ाया कर दिया जाता था। ये ख्याल किया जाता था कि ये एक वेस्ट प्रोडक्ट है। बहुत लंबे अरसे तक इसको वेस्ट प्रोडक्ट कंसीडर किया जाता रहा, लेकिन बाद में रिसर्चर्स ने जब डिटेल स्टडी की तो ये मालूम हुआ कि ये जो सेरेसिन है ये कोई वेस्ट प्रोडक्ट नहीं है, बल्कि ये तो एक हाईली वैल्यूएबल प्रोटीन है जिसकी बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो यहाँ पे जो silk सेरेसिन है इसकी मुख्तलिफ एप्लीकेशंस के बारे में बताया गया है। फॉर एग्जांपल जो silk कॉकून है, silk कॉकून के अंदर से जो सेरेसिन प्रोड्यूस होती है इसकी जो एप्लीकेशंस हैं कॉस्मेटिक के अंदर। अब कॉस्मेटिक के अंदर इसको कहाँ इस्तेमाल किया जाता है? मॉइस्चराइजिंग क्रीम बनाने के लिए सेरेसिन का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरीके से एंटी रिंकल क्रीम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरीके से एंटी अल्ट्रावायलेट रेस को स्किन्स तक पहुंचने से रोकने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, यानी ये अल्ट्रा वायलेट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। इसी तरीके से अगर हम टेक्सटाइल की बात करें तो टेक्सटाइल के अंदर इसको इस्तेमाल किया जाता है और इससे एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स बनाए जाते हैं जिनकी कोटिंग की जाती है कपड़ों के ऊपर ताकि उसके ऊपर माइक्रोब्स का अटैक ना हो। इसी तरीके से ड्रग डिलीवरी सिस्टम के अंदर इसको इस्तेमाल किया जाता है। सेरेसिन की जो मॉलिक्यूल्स हैं इनको स्मॉल कंपोनेंट्स के अंदर, नैनो पार्टिकल्स के अंदर कन्वर्ट किया जा सकता है और इसके साथ बहुत सारी ड्रग्स को कंबाइन करके टारगेट तक आसानी से पहुंचाया जा सकता है। इसी तरीके से इससे एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटीकोएगुलेंट बनाए जाते हैं। जो सेरेसिन प्रोटीन है इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट अमाइनो एसिड्स मौजूद होते हैं, इस वजह से इसको फूड एडिटिव के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसको ना सिर्फ इंसानों के लिए बल्कि पोल्ट्री फीड के अंदर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद टिश्यू रीजनरेशन के अंदर या रीजनरेशन मेडिसिन के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि सेरेसिन के अंदर ये एबिलिटी होती है कि ये हमारे वुंड्स को, हमारे ज़ख्म को बहुत तेज़ी से भरते हैं, क्योंकि इनके अंदर जो सेल को डिवाइड करने की जो सलाहियत है उसको बढ़ाने की सलाहियत मौजूद है। इस वजह से बहुत सारी जो क्रीम्स हैं जो कि ज़ख्म पे लगाई जाती हैं उनके अंदर सेरेसिन का इस्तेमाल किया जाता है। तो एक ऐसा मटेरियल जिसको पहले वेस्ट प्रोडक्ट कंसिडर किया जाता था, अब उसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और मुख्तलिफ फील्ड्स के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। तो अब इसको वेस्ट प्रोडक्ट कंसिडर नहीं किया जाता बल्कि इसको एक वैल्यूएबल प्रोटीन कंसिडर किया जाता है। इसी तरीके से जो दूसरी प्रोटीन है इसके अंदर फाइब्रॉन, उसकी भी बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं। एक तो इसको टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर कपड़ा बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो silk के कपड़े हैं वो इससे बनाए जाते हैं। उसके अलावा भी जो silk फाइब्रॉन है इसकी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। फॉर एग्जांपल इसको बोन रीजनरेशन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा इसको कंट्रोल ड्रग डिलीवरी के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा इसको टिश्यू इंजीनियरिंग के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा जो silk फाइब्रॉन है इनसे जो सर्जिकल सूचर्स हैं बनाए जाते हैं, क्योंकि जब सर्जरी की जाती है तो उसमें जब स्टिचिंग की जाती है तो उसमें धागे का इस्तेमाल किया जाता है। पहले जो धागा इस्तेमाल किया जाता था उसके साइड इफ़ेक्ट्स होते थे, क्योंकि ये एक ऐसा फाइबर है जो कि बायोडिग्रेडेबल है, यानी ये आहिस्ता आहिस्ता खुद डिग्रेड हो जाता है और बॉडी के साथ जब इसका कांटेक्ट होता है तो कोई एलर्जिक रिएक्शंस भी प्रोड्यूस नहीं होते।
इसी वजह से इसको प्रेफर किया जाता है। तो हमने देखा कि जो silk है इसके अंदर जो मेजर पोर्शन है वो दो प्रोटीन से मिलकर बनता है। एक प्रोटीन इसके अंदर silk सेरेसिन है, दूसरी प्रोटीन इसके अंदर silk फाइब्रॉन है। दोनों प्रोटीन ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो silk फाइब्रॉन है वो हमने देखा कि 70 से 75% तक हो सकती है और जो सेरेसिन है वो 25 से 30% तक हो सकती है।